शिव महापुराण की कथा करती है तीन ब्रक्ष, तीन पशु, तीन पक्षी और तीन जलचर पित्रों के तुल्य होते हैं बहुत ध्यान देना शिव महापुराण की, इसके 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 डिकार फित्रों के घर में अशन्ती एक गर में चार पांच लोग रहे हैं जरा जरा सी बात में क्लेश हो, समझ लो पित्र दोश, एक रुपया कमा कर लाओ, सवा रुपय खर्च हो, खोब पैसा आए, हाथ में दिखे ही नहीं, समझ लेना पित्र दोश, चार दिन दुखान अच्छी चले, बाकी के समय बेटना पड़े, समझ लेना पित्र दोश, घर म बच्चे माता पिता का अधर ना करें शम्मान ना करें तेज आवाज में बात करें समयलो पित्र दोश्च पित्र दोश मालूम पड़े पूर इतने से भी अगर आपनी समझ सकते परिवार कर कोई एक व्यक्ति जब जब बहुजन करने वेटे तब तब उसकी ठाली में बाल आए भले वो होटल में खाय तो भी बाल आजा वो कहीं खाना खा रहे तो बाल आजा आठ पंद्रा दिन में चार दिन में तीन में दो दिन में शेघे धृतिके भूजन में अगर बाल निकल रहा है के शुश निकलर रहा है समझ लेए अई कि पित्र कुछ मांग औरह रहा है पित्र आप उसक्रोडश चाहते हैं पानि ये तो वाल आजाएगा तो ने अचना चाहिएगा लोट तीम इसके वोजन में बालाएंगा समझ लो पित्र कुछ केना चाहिए बताना चाहिए ट्र में घरमें अगर आप उसे में इसमस्ते तो घर में बेठी वेठी अग्दम रंदाने लगा समझ लोगं जाया advice भर रहे हैं समाझ पित्र की च्षाया पढ़ रही है पित्र कुछ मांगे है अगर आपको बचल रहे हैBox की आख़र अठीक ह मंत एक श्क हमें के मुझति है कि को समधरबnder से जाधा करो अगर ज्यादा लगता है कि हमारे घर में पित्र दोशे पैसे नहीं आ रहा है लच्मी नहीं पिक रही पीपल के पत्ते पर श्राद पक्च की एकादशी के दे और दोदशी के दे पीपल के पत्ते पर शेहद की साथ बिंदियां लगा दीजिए उसी पर चंदन लगा दीजिए साथ आखे चावल सपे चावल उसके रख दीजिए एक जों थोड़ी थोड़ी काली तिल उसके रख दीजिए अपने पूर्वजों का नाम लेकर पित्रों का इसमें करकर गोत बोलकर नाम बोलकर बेहते हुए पानी में उस पत्ते को छोड़ दीजिए यह केवल श्राद पक्च महोगा एका दशी थी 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 जिन्दकी में कभी संपधा की कमी नहीं आएगी पित्र आशिरवात दे इवल hug 1968 उससे काली तिल और उधिती वारो इंडल आद इसको घेरी हो तो बढ़ों कि पते पढ़ी तिल और जोँ रखतर नौनी तिथी के दिन किम बार उतार प्रोंर पेहते पानि में डाल दो या फीपल के निइचे है तो अगली ती ती तक जानना आपको रोग नहीं आए घृश्ट नहीं नहीं इस शिव महा कुराण का दा बागवान शिव आनंद की राशित तो तीन व्रप्ष तीन पशु तीन परची और तीन जलजा जाए जिनको पित्र माना तो तीन ब्रक्ष कौन कौन से हैं? इन तीन व्रक्षों के में तीन व्रक्ष पित्रों के तुल्ले हैं पहला पीपल दूसरा बटब्रक्ष तीसरा बिल्पत्रक्ष बिल्पत्रक्ष कभी अनायास श्राग पक्ष में आप कुछ भी ना कर पाएं कुछ भी ना कर सकते हो तो पत्ते के ऊपर कोई साभी पत्ता लें लो डूँकि कोई पत्त के ऊपर एक कुड़ी थोड़ा मीठा थोड़ा नमकीन रखकर अपनी काम ना करकर अपने पूर वजह के लिए इन तीन व्रक्ष के नीदों सोला सुराद में किसी वी एक दिन आपको भोजन को रखतर आजा जाए अपनी काम ना करकर सुक्कन वहोगा पित्रों को शान्ति में तीन व्रक्ष पित्रों के तुल्य हैं तीन पक्षी पित्रों के तुल्य हैं कवार हंस और गरुण एक कवा और एक स्वान कुत्ता ये दो ऐसे होते हैं जिनको 20 मिन पहले आदे गंते पहले एक दिन पहले 24 गंते पहले 48 गंते पहले क्या होने वाला होता है कवार को और स्वान को भान हो जाता क्यों क्यों ये यम लोक में जहां यमराज निवास करते हैं स्वान और कवा उसे स्थान का भाग ग्रण करते हैं और इनको ये ज्ञान पूर्व से यमराज से प्राप्त होता रहता है पूर्वान प्राप्त होता रहता है एक कवा एक स्वान कोई घटना घटने वाली होती है तो कुटा रोने लगता कोई घटना घटने वाली होती है तो कवा आकर बेट जाता है कोई आ रहा है तो कवा आएगा कोई भाव सूचक है तो कवा आकर बेटेगा दरवाजे पर केसे उसका भी भाने आटारी पर कवा कहां बेटा है दरवाजे पर कवा कहां बेटा है किस इस्थान पर कवा विराज ये पित्रों के तुल्दे जो अदोगती में मर जाते हैं जिनको पिंड नहीं मिलता तरपन नहीं होता ब्रामन का बोज नहीं मिल पाता जो मर जाते हैं जिनका नितिन संसकार तक नहीं होता जिनकी गती विगड़ जाती है ऐसे जीव कव्य के अंस में प्रगट होते है जो प्यून अफल लेकर जाते हैं पित्र लोक में जगा नहीं होती बेकुंत में जगा नहीं होती कहीं अगर जगा नहीं है देव लोक में तो इनको कव्य के अंस में गरून के अंस में या हंस के अंस में डाल दिया जाता है फिर अगला वर्णन किया तीन पशु कुत्ता गाए और हाथी ये पिप्तरों के तुल्य होते है शिव महाभुरान की कथा कहती है अगर श्राद पक्ष में गया नहीं जा सकते तो गाए के मुख में गया सुर ने बर दिया था कि गाए के मुख में अगर कोई गया नहीं आपाएगा तो गया सुर सोला दिन गाए के मुख में निवास करेगा और गाए के मुख में श्राद के समय पर अगर कोई रोटी देगा श्राद के समय पर जो भाग देगा उसको गया जी में पिंद करने का पुन्य फल प्राप्त होगा ये गया सुरकवर कमाता के विये था तो गाय के मुख में सोला दिन तक गया चेचर का पिंद का भाग प्राप्त होगा कुत्ता गाय और हग स्वान को रोटी क्यों देते हैं क्योंकि स्वान पित्रों को अपना भाग परदान कर देते हैं स्वान रगता नहीं है चुका देता है फिर तीन जलचर है मारा जो पित्रों के तुल्ले मचली कच्छुआ और ना पिंड जो बनाये जाता है वो पानी में दिया जाता है मचली इसको पाती है वो पित्रों को प्राप्रा होता है कच्छुआ श्रावन के में इस सोला श्राद के अंतरगर कच्छुआ यदि आपके दिये हुए भाग को पा लेता है तो वो जीव उसी समय पर तर लगा और महरा जनाग वो झाल वो जाता है थाया है